हेलो फ्रेंड, आज मैं दिखाऊंगा इस वीडियो में sun direct सेटअप बॉक्स में एक ऐसा प्रॉब्लम आता है जो कि fail to load ICP image, no picture, कोई पिक्चर नहीं आ रहा है, ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है। आप देख सकते हैं टीवी स्क्रीन में। तो friend, sun direct setup box में ऐसा प्रॉब्लम कभी-कभी हो जाता है। तो सिग्नल भी यहाँ पे ठीक है, आप देख सकते हैं, ओके परफेक्ट, लेकिन नो पिक्चर, कोई पिक्चर नहीं आ रहा है। और इस सेटअप बॉक्स में रिचार्ज ओके है, लेकिन रिचार्ज से कोई मतलब नहीं है इस प्रॉब्लम से, फिर भी इसमें पिक्चर नहीं आ रहा है। और इसका चैनल चेंज करने से भी कोई भी चैनल नहीं आ रहा है, आप देख सकते हैं। अब मैं चैनल चेंज किया, एक ही जैसा प्रॉब्लम है। तो चलिए देखते हैं इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। तो फ्रेंड, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का दो तरीका है और दोनों तरीके आपको करके देखना होगा एक एक करके। नंबर वन, ऑटो स्कैन करना, उसके बाद भी पिक्चर नहीं आया तो सेटअप बॉक्स को पावर ऑन ऑफ करना। और नंबर टू, सेटअप बॉक्स का फैक्ट्री रीसेट करना और पावर ऑन ऑफ करना, ऐसे करके देखना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं ये प्रोसेस कैसे करें। तो फ्रेंड, इस प्रॉब्लम के लिए पहले मैं ऑटो स्कैन करके देखूंगा। तो पहले मेनू बटन दबाना होगा, उसके बाद इंस्टॉलेशन में जाना होगा और यहाँ पे ओके करने के बाद पासवर्ड मांगेगा, फोर फोर जीरो देना होगा और उसके बाद ओके करने से ऑटो स्कैन स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं ऑटो स्कैन हो रहा है। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं ऑटो स्कैन हो गया, फिर भी ऐसा प्रॉब्लम ही हो रहा है, फिर भी ये प्रॉब्लम नहीं गया। तो उसके बाद हमें इस सेटअप बॉक्स का पावर ऑन ऑफ करके देखना होगा। सेटअप बॉक्स को रिमोट से पावर ऑन ऑफ करने से नहीं होगा, इसका मेन पावर ऑफ करना होगा। जो इसका ऑन ऑफ स्विच है, अर्थात जो ट्वेल्व वोल्ट सप्लाई है, वो सप्लाई ऑफ करना होगा। तो चलिए मैं यह से ऑफ कर दूंगा, क्योंकि टीवी और सेटअप बॉक्स का पावर एक ही स्विच में है, इसलिए मैं यहाँ से पावर ऑन ऑफ कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं सेटअप बॉक्स का पावर ऑफ हो गया डीसी सप्लाई ओपन करने से। तो आप देख सकते हैं पिक्चर आ गया, प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, सेटअप बॉक्स का जो प्रॉब्लम थी बिल्कुल ओके।
நோய் எதிர்ப்பு சக்திக்கு யோகா மிகவும் முக்கியமானது என்றும் அதை கடைபிடிக்க வேண்டும் என்றும் திரு மோடி கேட்டுக்கொண்டார்.
थैंक यू दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए, और अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
आपको पता है, शादी से पहले मैं भी बिल्कुल आप ही की तरह थी। रियली मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था कि कोई मेरी शादी की बात करे। और माँ?